माईश्री समाज जैपूर शिक्षा समीति और बहुत दिश्य शेष्टि संस्ता के आज नए भौन के लोकापन सम्हारों में हमारे बीच में समाज के अध्यक्षित स्री प्रदीब बाइथी जी जिन्वों ने अपने कारेकाल के अंदर शिक्षा में स्वास्ति में सामाज जिक्षित में किर्टिमान हासिल किया उनको मैं बहुत बहुत शुब कामना देता हूं बदाय देता हूं आज के समारों के मुख्यतिती रादा किशन जी विशिष्ट अतीती स्रीमती कमला जी आज के अतीती स्री अशुक जी भागला रमेश जी सुमानी नटवर जी अजमेरा नटवर जी साड़ा गोपाल जी मालपानी ओम प्रकाज जी सतनान जी काबरा हरीज जी लपोट्या गोविन जी मालपानी और कोटा से हमारे बीच में पदारे एलन केलिर के डारेक्टर गोविन माई श्री जी समाज के सभी प्रवंद कारेकार्णी के सदस्रिगन पदादी कारीगन समाज के सभी महानवों माता और वहिनों और जिनों ने इस भवन में और समाज के अन्य प्रकल्बों के अंदर सयोग किया उन सब को मैं बहुत बहुत शुब कामना देता हूं बढ़ाए देता हूं मित्रों हम सब भगवान शियू की सल्तान है और भगवान शियू ने हमीशा समाज के अंदर दुख पीड़ा उनके संकट को अपने उपर लेकर समाज के कल्यान के लिए काम किया है और उसी संसकती और संसकार की पीड़ी को मानने वाले हम माईशी समाज के लोग हैं और आज भी देश में दुनिया में जहां कहीं भी रहते हैं हमारे पुर्वजों के यही संसकार यही संसकती है कि समाज के संकट, समाज की पीड़ा, समाज के अभाओ, समाओ की चिंताएं वंचीत गरीब लोगों के दुख को दूर करके उनके आशू को पोच कर कैसे हम समाज का कर ल्यान कर सकते हैं और इस काम को हमारे पुर्वजों ने शुरू किया और उसी संसकार को हमारी आने वाली पीड़ी ने सामाजिक अल्यान के लिए काम किया इसका उधारन माईश्री समाज की ये बहुत देशी शिक्षा समीती उधारन है कि आजादी के पहले जब विध्याले निवा करते थे शिक्षा के केंद निवा करते थे शिक्षा प्रात करने के लिए लोगों को दूर द्राज जाना पड़ता था उसके कारण समाज में एक अंदकार था और उस समय के लोगोंने विचार किया कि बिना सिक्षा के समाज में सामाजिक परिवर्दन नी ला सकते शिक्षा वेक्ती के वेक्ती निर्मार के साथ उसको आध्यात्मी धर्ब के साथ उसको जीवन जीने की रहा दिखा था और इसलिए सबसे पहले उन्होंने विचार किया क्या गर हमें समाज को परिवर्टन करना है समाज में दिशा को नई दिशा लानी है तो शिक्षा के मंदिर हमें खोड़ना चाए और उस समय उनकी सोच और विचाव एक छोटा सा नंदा सा कोदा उन्होंने इसकुल का लगाया आज राजस्तान के अंदर पच्छीस हजार से जादा बच्चों को शिक्षा और संस्कार देकर इस माईश्री समाज में बहुत बड़ा पुनित का कारे किया है इसके लिए मैं सभी समाज के लोगों को बहुत बहुत शुपकार नाइब देता हूं बढ़ाए देता हूं सातियों के माइश्टी समाज के इत्यास को देखें तो इस इत्यास की एक लबी कहान ही है जब राजाओं के राज हुआ करते थे और राजाओं को धर्व युद्ध और सत्य का युद्ध लड़ने के आउशक्ता पढ़ती थी उस समें राजाओं को धन के आऊशकता होती थी तो भामाशा के रूम में विश्ज समाज के लोग सही हो करते से और यह भामाशा की दर्ती से जहां पर सत्ते की लड़ाई धर्ब की लड़ाई लड़ने के लिए उस समय भामाशा ने अपने सारे धन को समाज को देश को उन राजाओं को दिया और इसलिए कहते हैं कि राजस्तान शोरे की धर्ती है वीर्ता की धर्ती है त्याग की धर्ती है तपश्या की धर्ती है शक्ती और भक्ती की धर्ती है और इसकी विरासत एक सम्रद विरासत रही है जहांपर बलिदान उत्याग की सबसे बड़े धर्ती के रूप में राजस्तान को जाना जाता है और इसलिए राजस्तान का समरद इत्यास राजस्तान की समरद गोरशारी परंप्रा हैं हम सब को आज भी नहीं पेरना देती है और इसलिए माईश्री समाज ने पुरे देश में जहां विध्याले के आउश्रिक्ता थी वहां विध्याले खोले जहां चिक्सा केंद्र के आउश्रिक्ता थी सरकार अस्पताल नहीं खोल सकती थी वहां अस्पताल खोले जहां किलोमीटर दूर लोग चलकर आते थे राज को वापस जा नी सकते थे उन रहागिरों को वहीं रुपना पड़ता था उनके लिए ध्रमशालाय खोली अन बंडार खोले पीने के पानी के लिए प्यास के पानी बुजाए और सबसे बड़ी बात है कि राजाओं के राज के बाद जब आजादी के लड़ाई लड़नी हो और अंग्रेजों का शार्षन उससमें आजादी के लड़ाई के अंदर भी समाज का बहुत बड़ा लिए और आजादी के बाद यह देश्ट प्रगति के और एक कुशाली की हो रहा है देश्ट सम्रदों इसके लिए व्यापार उद्ध्यों के माध्यम से जाह इस देश्ट की प्रगति सम्रदी कुशाली के लिए काम किया वहीं देश के मौजवानों को रोजगार देने का काम भी थी है इसलिए एक लंबी संस्कति और लंबा संस्कार इस समाज का रहा है आने वाली पीडी में हमारी जिम्मेदारी हो जाती है कि जिन पुरोजों के संस्कारों के कारण जिन पुरोजों के समाज की समर्पम सेवा त्याग के कारण जो इस्तान समाज का बना है जो प्रतिष्टा समाज में बनी है उस प्रतिष्टा को हम कायम रखें क्योंकि समाज की प्रतिष्टा बनाने में उन प्रोजों का त्याग तपश्या और सेवा भाव थी जिसके कारण संपूर्ण समाज माईश्री समाज का सम्मान करता था और आज की पिड़ी को भी हमें इसी तरीके की और काम करना है कि हम संपूर्ण समाज की किस तरीके से तप तपश्या सेवा के माध्यम से संपूर्ण समाज के सामाजिक जीवन में परिवर्टन ला सकाँ और इसलिए समाज का धन मेरा धन नहीं समाज का धन उन वच्ची गरीब अभाव में रहने वालों के लिए कि यह हमारे संस्कार होने ची और मुझे प्रसंता है कि माध्यी समाज इने संस्कारों के भी काम कर रहा है चाहे शिक्षा का से तो चाहे चिकिस्षा का से तो आज एक नहीं प्रकल्ब शुरू किया है कि शिक्षा के साथ साथ अगर समाज को आत्मनिर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् यह सोच यह दूरदृष्टी की सोच है कि हमें आने वाले समय के अंदर बदलते हैं भारत के अंदर जब हमारा नोजवान बूत्धिक शम्ता से मजबूत हो चुका है आध दुनिया के अंदर भारत के नोजवानों ने विक्सी से विक्सी देश के अंदर उस देश के अंदर विकास के अंदर प्रोपेशनल के रूप में आई टी के रूप में डॉक्टर के रूप में सिए के रूप में उन संस्तानों के अंदर भी जितने उस कंपनियों के सियोग है वह भारत के सियोग हैं और उस विक्षी देश के अंदर भी तकनीकी और विज्यान के नई रिशर्च के कारण उस देश को आगे बढ़ाने में भारत के मोजवानों की बौधिक शमता का लेकिन आज हमने उस चुनोती को स्विकार किया और उस आबादी को अउसर में परिवर्टन करने का काम किया है आज दुनिया के अंदर मैं इस किल्ड के रूप में आने वाले 25 साल के अंदर सबसे सरुषेश्ट अगर मानों संसाधन होगा सबसे बहुत दिक्षंत अला कोशल अगर समाज होगा बुद्धि मुद्धा के आधार पर अपनी स्किल के आधार पर तो आने वाले समय में भारत का नोजवान होगा जो पूरे विश्ट के अंदर नित्त करेंगी यह हमने इस चुनोतियों को अवसर में परिवर्टन करने का क कि भारत के प्रदानमंति नरिंद मोदी जी ने एक लंबी सोच से एक लंबे विचार से कि किस तरीके से हम नए भारत के अंदर आत्म निर्बर भारत बनाएं दुनिया के अंदर आज भारत की और सारे देश देख रहे हैं भारत ने अपनी शक्ति और सामत को बढ़ाया है भारत ने assignments के अंदर आज्थ दुनिया के अंदर सबसे अघ्रिम्पंति पर अपनी पागत को बढ़ाया है। कुरोणा वेशिक मामारी के अंदर जब दुनिया के अंदर सारी दुनिया के विक्षित देशों के आर्थिक सामाजिक धाचेट चरमर आ गे थे उस समय भारत ने सामई संकरशकति के साथ जहां हमारे वेज्जयानिकों ने नई जल्दी वेक्सिनेशन खोच की वहां वेक्सिनेशन भारत की देश को बचाने का काम क्या और वसुदेव कुटमकम की भावना से पूरा विश्व मेरा परिवार है इसके लिए पुरे दुनिया के अंदर दबाया और वेक्सिन भाई देखा काम भी भारत थी और हमारी सामई संकर्शक्ति इतनी थी कि हमने जहां भी समाज में अभाव देखे वंचीत गरीब लोगों को देखा हमारे आज परोस के अंदर कोई गंबी रूप से बिमार है कोई रस्ते चलता वेक्ति अभाव में वंचीत है उसकी समाज ने सोसाइटी ने वेक्तियों ने जिस तरीके से सामुईता के साथ सिवा की और जिस चुनोती का मुकाबला किया दुनिया ने उसको देखा है कि कोरोना से निबटने में भारत की सामिक संकर्शक्ति कितनी है और यही संसकार उस संसकति हमें आगे बढ़ानी है और माईश्री समाज की यह बड़ी जिम्मदार है कि हम जहां भी रहें जिस इस्तान में रहें जिस गाव में रहें जिस शेहर में रहें जिस इलाके में रहें जिस शित्र में भी काम करें उस काम में देश को प्रथम मान कर और समाज के अंतिम वेक्ति के जीवन परिवर्तन करने का संकल्ब हमारा होना चीए और इसी संकल्ब के साथ जब हम काम करेंगे तो जब आजादी के सो साल होंगे तो उसमें भारत सामाजिक आर्थिक परिवर्तन के युक का सबसे तेजी से बदलता हुआ भारत होगा और इसलिए मुझे आशा है इस बदलते भारत के अंदर नए भारत में हमारा क्या योगदान होना चीए यह हमें विचार करने क्या हो शक्ता है यह संकप लेने क्या हो शक्ता है जिस तरीके से पुरुजों ने अपने संस्कार समर्पन सिवा से इस समाज का इस्तान बनाया आने वाले समय में हमें भी इसी तरीके से काम करना है ताकि दुनिया के अंदर ये एक संदेश जाए कि भारत के सामाजिक आर्थिक परिवर्तन में माईश्री समाज का भी बहुत बढ़ाई होंगा मैं हमेशा समाज के आगे बढ़ने की बात इसलिए करता हूँ कि जब हर वेक्ती हर समाज आगे बढ़ेगा तो देश आगे बढ़ेगा समाज को जाती का ताधार पर नहीं है समाज का मतलब है अपने अपने समाजों को सभी समाजों को हम आगे बढ़ाने का काम करें और जब सर्व समाज आगे बढ़ेंगे उनके बच्चे अच्छी शिक्षा प्राप्त करेंगे अच्छा कोशल प्राप्त करेंगे अच्छे संस्कार प्राप्त करेंगे तो जो जो समाज सर्व समाज आगे बढ़ेंगे तो देश आगे बढ़ता जाए इसलिए हमारे यहां सा से गरीब बंची गरीब एक्ती पर देखें और उसको आगे बढ़ाने का समाज काम करें जब सारे समाज अपने समाजों में इस संसकतिय और संसकार से काम करेंगे तो देश अपना बागव बढ़े और यही क्यों कि मईश्री समाज सक्षम समाज है इसलिए उसकी जिम्मेदरी WORS समाजों को भी आगे बढ़ानी किये और समाज के बचों को भी अच्छी शिक्षा कोशल संसकार देनी के आउशकता है ताकि हम समाज के अंदर जहां भी अंदकार है जहां भी शिक्षा के किंद नहीं है वहां शिक्षा के किंद खोलें वहां संसकार के किंद खोलें वहां चिकिस्टा के किंद खोलें वहां कोशल के किंद खोलें और किस तरीके से व्यापारिक उद्योगी परियतन सर्विस सेंटर के केंद को ने जितने हम व्यापार उद्योग परियतन अन्य सर्विस सेक्टर के कामों का आगे बढ़ाएंगे उतने ही देश के अंदर लोगों को रोजगार देने का काम करेंगे इसलिए हमें समाज में जिम्मेदारी दिये कि हम इस पूरी शक्ति और सामत के साथ काम करकर इस देश के सभी समाजों के वंचीत गरीब एक्तियों के उत्थान के लिए काम करें मुझे आशा है माईशी समाज जिस सामुच्ता के साथ काम करता है आने वाले समय में बायती जी के नित्त में इसी तरीके से समाज काम करेगा शिक्षा, कोशल, चिकिस्था और अनिशेतों में सामाजी काम करते वे अपने किर्तिमान आसिक करेगा आप सब को बहुत बहुत ये मेश